एक किसान ने पेट की सजरी के लिए बचाए दो लाक रुपई लेकिन चूहों ने किया उसे बरवाद। जीहां तिलेंगना के महभूबाबाद के बेमुनुर गाउ के एक दिल दहला देने वाली घटना में चूहों ने एक सब्जी किसान की दो लाक रुपई की नगदी को नश्ट कर दिया। रेडिया नामक के नगदी को अपनी अलमारी में रखा था और पेट की सजरी के लिए इसे सहेच कर रखा था। दो पेहा बाहन पर सब्जी बेचने वाला नायक ने इंटर्व्यू के दोहरान बताया कि सब्जी बेचने के बाद ये मेरी बचत थी। मैंने नोटों को एक सूती बैग में रखा था जब मैंने बैग खुला तो मैं ये देखकर चौक गया कि पासो रुपए के सभी नोट चूहो दोहरा कुतर दिया गया है। सब्जी किसान ने TRI के हवाले से कहा था की कटे हुए नोट मिलने के बाद नायक नोटों को बदलने के लिए कैस्थानी व बैंके में गया लेकिन बैंक के अधिकारियों ने उन्हें ने नोट देने से इनकार कर दिया। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि वो इन कटे नोटों के बदले उन्हें नए नोट नहीं दे सकते। साथी उन्होंने ये सला दी कि वो अपने सर्थ के साथ भारतिय रिजब वैंग के साथ संपर्क करे। वल आपको ये अफडेट कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताए और इसी तरह की लेटिस्ट अफडेट और न्यूस के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को प्रेस करें देखते रहे हमारे चैनल को और इस फिटियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भ भूले